हेलो दोस्तों, A.K Electronic में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों हमारे पास ये दोनों वीडियोकॉन की हमारे पास Washing machine ठीक होने के लिए आई है। तो हमने दोस्तों ये बाहर रख रखी है अपनी दुकान के यहाँ पर। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पर हमारी ये वीडियोकॉन की है, तो ये हमारी सिक्स पॉइंट एट के जी की है और ये हमारी सिक्स पॉइंट फाइव के जी की है। ठीक है, आप दोनों देख लीजिए यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पर आप देख लीजिए सिक्स पॉइंट एट के जी और यहाँ पर हमारी है सिक्स पॉइंट फाइव के जी। तो दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा इसमें आने वाली दिक्कत। तो सबसे पहले मैं आपको मोटर की बता देता हूँ जो वॉशिंग वाली है। जैसे आप हाथ लगा के इसे घुमा के इसे घुमाते हो, ठीक है, तो ये हमारी ये वाली मैंने इस प्रॉब्लम पे मैंने वीडियो बना रखी है, वैसे आप जाके देख सकते हो। तो अगर दोस्तों ये हाथ से घुमाने पर चल रही है और वैसे नहीं चल रही है, तो दोस्तों हमारा जो इसमें मोटर रहता है वैसे हमने ये बंद कर रखी है यहाँ से। तो मैं दूसरे वाली मशीन में आपको दिखा देता हूँ, Washing machine में। तो ये जो हमारे दूसरे वाली रहती है, तो इसमें जो हाथ घुमाने से चलती है तो हमारे दोस्तों ये वायरिंग में दिक्कत आ जाती है। ठीक है, तो आप अंदर से वायरिंग बदल सकते हो मोटर की, जैसे कि हमारी रनिंग स्टार्टिंग और कॉमन रहती है, क्योंकि उनमें से या तो एक रनिंग का वायर ख़राब हो जाएगा या स्टार्टिंग का। तो ये दोनों ही हमारे दोस्तों दोनों मोटर में ऐसी प्रॉब्लम हमारे देखने को मिल जाती है। ठीक है, तो अगर हमारे दोस्तों हमारा गियर बॉक्स चल जैसा ख़राब हो जाता है तो उसमें कैसे पता चलती है हमारा गियर, ये जो गियर बॉक्स है ये कैसे ख़राब होता है, क्योंकि नीचे का तो चलेगा पर जो ये ऊपर की साइड आप देख रहे होंगे यहाँ पर, अभी मैं आपको दिखाऊंगा इसका अलग से ढक्कन हटा के, तो यहाँ पर हमारा ये घूमता नहीं है। ठीक है, तो ये सिर्फ ऐसे ही रहता है पर नीचे का गियर बॉक्स सिर्फ घूमता रहता है, यानी कि उसे फ्री बोलते हैं, जैसे कि हमारा फ्री हो जाता है। ठीक है, अभी मैं आपको दिखाऊँगा। तो अगर दोस्तों आपका ये फ्री हो जाता है, ऊपर नहीं घूम रहा, नीचे आपकी साइड मोटर घूम रहा है, तो आपका दोस्तों ये गियर बॉक्स ही बदलेगा, क्योंकि दोस्तों ये फ्री हो जाता है तो इस वजह से हमारा ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। ठीक है, तो हमारे दोस्तों आपको गियर बॉक्स का पता चल गया होगा। तो दोनों यहाँ पर एक मोटर है, यहाँ पर भी मैं आपको दिखाऊंगा जिससे गियर बॉक्स चलता है। ठीक है, तो दोनों मोटर यहाँ पे एक स्पिन का लग रहा है और एक हमारा वाश वाला लग रहा है। तो दोस्तों इनके दोनों के मैंने आपको बता दिया है कि अगर हमारे हाथ से घुमाने पर चलती है तो दोस्तों इसके वायर ही ख़राब होंगे हंड्रेड परसेंट। अगर हमारे वैसे नहीं चलती है तो दोस्तों हमारे गियर बॉक्स भी ख़राब हो सकता है। ठीक है, तो आपको ये पता चल गया होगा बेसिक नॉलेज। तो दोस्तों यहाँ पर एक वो लगा रहता है गियर, जिससे कि यहाँ पर ब्रेक रहता है और ये चिक चिक करती है। तो दोस्तों चिक चिक करने पर हमारा ये हमारा जो यहाँ पर रहता है ब्रेक वो हमारा अड़ जाता है, तो इस वजह से दोस्तों ये चिक चिक करती है, तो ये वाली सॉल्यूशन आपका सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो अब मैं आपको ये ड्रेन और ये जो जिधर से हमारा वायर यहाँ पर पानी निकलता है, तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर ये घुमाने पर दोस्तों हमारा काम कर रहा है फिर भी हमारा पानी नहीं निकल रहा है, तो आपको क्या करना है दूसरे नंबर पे, तो मैं आपको दिखाऊंगा आपको यहाँ पर, यहाँ से तो हमने दिखा दिया आपको, अब मैं नीचे की साइड से दिखाता हूँ। तो इसे खोल लेते हैं और अभी खोल के आपको भी दिखाएंगे कि हमारा इसमें पानी क्यों नहीं निकलता है। ठीक है, तो दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है, और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली।
ठीक है दोस्तों, तो आपको पता चल गया होगा, तीन प्रॉब्लम मैंने बता दी है जो जो हमारे सबसे ज़्यादा आती है। तो तीसरी चौथी प्रॉब्लम का मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर हमारा ये पानी नहीं निकलता है, ठीक है, अभी मैं इसे खोल के दिखाऊंगा। अगर आपका ये पानी बंद हो जाता है, यहाँ से आपने ऊपर का रेगुलेटर जो रहता है वो भी आपका ने घुमा के देख लिया है, फिर भी हमारा पानी नहीं निकल रहा है, तो करना क्या है, या तो हमारे दोस्तों इसकी रबड़, अंदर की जो रबड़ रहती है, अभी मैं दिखाऊँगा आपको। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, तो यहाँ पर जो अंदर की रबड़ रहती है, यानी कि आप देख सकते हो, तो दोस्तों ये हमारे ज़्यादा मिट्टी लगने के उससे जैसे मैल रहता है तो वो हमारे दोस्तों ये ख़राब कर देती है। तो इसे सफा करोगे तो ये बिल्कुल आपकी यहाँ पर सही हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका पानी बिल्कुल अच्छी तरह से निकल जाएगा। तो दोस्तों अगर हमारे पास ये प्रॉब्लम आती है तो मैं दिखाऊंगा करके, पर अभी हमारे पास ये वाली प्रॉब्लम नहीं आई है, दूसरे वाली Washing machine में आई थी वो हमने कर दी है, ठीक है, वो बहुत पहले आई थी। तो मैं आपको बत, यहाँ पर बताना चाहता हूँ, अगर ये पानी की प्रॉब्लम बनती है तो आप यहाँ पर इसे कर सकते हो, ठीक है। इससे ज़्यादा कुछ नहीं है इस इन मशीनों में, क्योंकि ज़्यादा हमारे यही प्रॉब्लम आती है, या तो फ्री घूम सकता है, ठीक है, ये वाला वॉशिंग वाला, और या आपका ये जैसे उठाने पर घूमता है तो ये दोस्तों यहाँ पर या तो आपका ब्रेक वाला वायर भी टूट सकता है और या आपका ब्रेक भी ख़राब हो सकता है। बस दो ही चीज़ ख़राब हो सकती है इसमें, इससे ज़्यादा कुछ नहीं आता इसमें ख़राब। तो ऐसे ही आप इसे ठीक कर सकते हो। मैंने वैसे बना रखी है दो वीडियो, तो Washing machine के ऊपर आप जाके देख सकते हो, वायरिंग की भी और वैसे भी, ठीक है। मोटर वायरिंग तो दोस्तों बहुत आसान है, मैंने एक मोटर भी रिपेयर कर रखी है, आप उसे भी जाके देख सकते हो मेरे चैनल पर, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे दोस्तों ये वाला ब्रेक रहता है, ये टूट जाता है तो दोस्तों ये वर्क नहीं करता, तो इस वजह से ये वाली प्रॉब्लम आती है। अगर हमारा जैसे ऊपर को ढक्कन उठा के हमारा ब्रेक लग जाते थे, तो अगर नहीं लग रहे हैं तो दोस्तों आपके वायर हंड्रेड परसेंट टूट रहा होगा, ठीक है दोस्तों। तो I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।